मैंने काफ़ी कमेंट देख रखे हैं आप लोगों के, तो वो भी मैं क्लियर करूँगा और बताऊँगा। तो मेन रीज़न क्या है और मतलब कैसे कैसे मतलब माइक के प्रोग्राम में earthing दें और earthing के बारे में आज मैं डिटेल में बताऊंगा। Hi friends, welcome to my YouTube channel DjDk Star official. और आज ये बात करूंगा earthing के बारे में। कुछ भाई का कमेंट था कि भाई हम कॉलम वाले मतलब amplifier को मतलब earthing दें या हॉर्न वाले amplifier को earthing दें और या फिर मिक्सर से earthing दें, यार समझ में नहीं आ रहा है क्या करें। तो, तो यही मैं क्लियर करूंगा कि आपको earthing देना सही है या गलत और कौन से प्रोग्राम में कैसे earthing दें और earthing के फ़ायदे और नुकसान, ठीक है, सारी चीज़ मैं बताऊंगा इस वीडियो में। तो वीडियो में लास्ट तक बने रहें और अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लो, फेसबुक में है तो पेज को फॉलो कर लो और वीडियो लाइक ज़रूर करें। वीडियो में बहुत कुछ सीखने को मिलेगा आपको। तो आपको मैं बताऊंगा कि आपको earthing देना सही है या गलत, ठीक है। तो माइक प्रोग्राम की मतलब ये बहुत बड़े मतलब रीज़न है कि मतलब सीटी मारता है और बहुत काफ़ी मतलब प्रॉब्लम है, तो इसके बारे में भी बताऊंगा। उससे पहले बात करूंगा amplifier को earthing देना सही है या गलत, क्योंकि कुछ भाई कहते हैं कि भाई हमारे amplifier में तो earthing का कोई सिस्टम ही नहीं है, earthing दें कहाँ से। ये देख रहे हो आप, ये earthing देने का है, अगर ये खुल जाए या गिर जाए कहीं पे तो मतलब सिस्टम ख़त्म हो गया earthing देने का। तो कुछ भाइयों का मतलब यही डाउट है कि यार मैं क्या करूं, मेरे amplifier में नहीं है earthing देने का सिस्टम। और कुछ भाई कहते हैं कि earthing से मतलब सीटी मारता है या नहीं मारता है, तो earthing देने से सीटी मारता है या नहीं मारता है ये भी मैं क्लियर कर दूंगा, बता दूंगा। कुछ भाई कमेंट में मतलब एक दूसरे से बातें कर रहे थे कि भाई earthing देने से, एक बोल रहा था भाई earthing देने से सीटी चल जाती है, एक बोल रहा था earthing देने से सीटी नहीं जाती है, ठीक है। मैंने काफ़ी कमेंट देख रखे हैं आप लोगों के, तो वो भी मैं क्लियर करूंगा और बताऊंगा। तो मेन रीज़न क्या है और मतलब कैसे कैसे मतलब माइक के प्रोग्राम में earthing दें और earthing के बारे में आज मैं डिटेल में बताऊंगा। तो सबसे पहले बात करूंगा कि आप अगर माइक का प्रोग्राम घर में कर रहे हो, भजन कीर्तन सुंदरकांड और मतलब रामायण का प्रोग्राम जो है, ठीक है, तो कहीं आपने घर में सिस्टम लगा लिया छोटा सा, मतलब एक amplifier ले लिया 200-300 वाट का और छोटा एक amplifier ले लिया स्पीकर चलाने के लिए, एक या दो स्पीकर चलाने के लिए, क्योंकि घर में तो एक ही दो स्पीकर लगते हैं, ठीक है। तो आपने ये ले लिया, तो आपने देखा होगा जब भी मतलब स्पीकर के तार लगाते हैं बोर्ड में, अगर किसी के घर पे इन्वर्टर लगा है तो उसमें क्या होता है, उसमें अगर आपने ये तार है ना, फिर उसमें माइनस प्लस का काम करते हैं जब इन्वर्टर लगा होता है घर में और बिजली चल रही होती है तो, तो अगर ये तार आपने मतलब उल्टे सीधे हो जाते हैं, ठीक है, ये बोर्ड में लगा दिए और आपका कोई सा भी माइक earthing मार रहा है, किसी को करंट मार रहा है, ठीक है, तो आप earthing भी दे दोगे ना तब भी कोई फ़ायदा नहीं है, ठीक है। तो मैं ये बताऊं इसका सलूशन कि आपको ये जो तार हैं amplifier mixer के जो आपने लगाए हैं उसमें, ये आपको तार बदल करके आपने जैसे ये बोर्ड बोर्ड में ये दो तार लगे हैं, ये दो तार बोर्ड में आपने लगा दिए। अगर ये तार बोर्ड में ऐसे लगा रखे हैं दोनों, ठीक है, और आपका माइक earthing मार रहा है, कोई मतलब प्रॉब्लम आ रही है, तो कुछ नहीं करना है आपको, और ये तार निकाल के ये अदल बदल कर देने हैं, इधर का इधर, इधर का इधर, फिर बोर्ड में लगा दो, झंझट ही ख़त्म हो जाएगा earthing मारने का। क्योंकि जैसे घर में इन्वर्टर लगा होता है तो ये प्रॉब्लमें आती हैं। प्रोग्राम में मतलब ऐसा हुआ है कि मतलब बदलने पड़े हैं तार, तो इससे मतलब हो जाता है ये सिस्टम। आपने कहीं भी प्रोग्राम किए होंगे, किसी को earthing मारी होगी माइक ने, तो आपके समझ में नहीं आया होगा क्या करें, तो आप ये चीज़ ध्यान रखें और ये तार बदल दें, ठीक है। उसके बाद आपका earthing नहीं मारेगा। और कोई भी एम्पलीफायर में शॉर्टिंग होगी तभी एम्पलीफायर से करंट निकलेगा, माइक में आएगा, माइक वही बैठे होंगे धरती पर, उनके मतलब earthing लगेगी। क्योंकि मैंने एक प्रोग्राम किया था, उसमें ये चार हज़ार वाट का एम्पलीफायर ले गया था, ये मतलब गाड़ी बांधी थी, उससे पहले मतलब इसमें कुछ हो गया होगा, जो ग्राउंड था ट्रांसफार्मर का, उससे मतलब प्रॉब्लम हो गई और ये पूरा एम्पलीफायर करंट मारने लगा धरती को टच होने से। धरती में टच होगा एम्पलीफायर और एम्पलीफायर में शॉर्टिंग है तो भाई करंट मारेगा, ऐसा नहीं है कि करंट ना मारे। और एक बात बताएँ आपको, जो ये earthing देने का सिस्टम देख रहे हो आप, इससे क्या होता है? इससे ये है कि आप जब भी कहीं प्रोग्राम करते हो तो आप जब आवाज़ खोलते हो तो उसके साथ में देखा होगा आपने, आवाज़ के साथ में हमिंग आती है, महीन महीन हर्राटे की आवाज़ आती है और मतलब अच्छे लेवल पर चलती है वो। ज़्यादा आवाज़ खोलोगे तो उसके साथ में ज़्यादा हमिंग आएगी, ठीक है। तो वो बिल्कुल ही ख़त्म हो जाती है, बिल्कुल ना के बराबर, मालूम ही नहीं पड़ती है मतलब मतलब कॉलम हमारे चालू हैं या बंद हैं। जब बोलेंगे तो क्लियर आवाज़ आएगी और कितनी भी आवाज़ बढ़ा दो। तो इससे आपके एम्पलीफायर में earthing देने का ये मतलब सिस्टम नहीं है, होता है। आपके एम्पलीफायर में अगर नहीं है और कहीं आप प्रोग्राम बजा रहे हो और अगर वहाँ पर अगर हमिंग दे रहा है ज़्यादा आवाज़ खोलने पर, आपने कहीं लगा रखा है साउंड, तो वहाँ पर जब आप हाई लेवल में आवाज़ खोलोगे तब आपको हमिंग का सामना करना पड़ेगा। वो हमिंग बिल्कुल ख़त्म हो जाती है इससे, ठीक है। और आपका कहीं पे हमिंग नहीं दे रहा है, छोटा मोटा प्रोग्राम कर रहा है, भजन कीर्तन का नहीं दे रहा है, कोई दिक्कत नहीं है। और एम्पलीफायर में अगर ये सिस्टम नहीं है earthing देने का, तो आप एक काम करना, तो डायरेक्ट बॉडी में आप तार बांध सकते हो, जिससे मतलब हमिंग चली जाएगी। हमिंग नहीं देगा तो सीटी मारने का कोई मतलब नहीं रहता है, क्योंकि स्पीकर पास में होंगे और हमिंग जब देगा तेज़ तो आपका सीटी मारेगा। तो ऐसा होता है, क्योंकि मैं लाइव प्रोग्राम करता हूँ, मैं वो बता रहा हूँ जितना मुझे एक्सपीरियंस है। इसमें बॉडी में बांध के आप earthing दे सकते हो जिससे हमिंग नहीं आएगी और आपका सीटी काफ़ी हद तक नहीं मारेगा सिस्टम, क्योंकि आपको पता रहेगा हमारी आवाज़ क्लियर आ रही है या नहीं आ रही है। जो तीन चार एम्पलीफायर लगे हैं उनको सब में एक एक तार बांध के धरती में लगा दो। एक भाई का और कमेंट था कि भाई मेरा जो amplifier है वो 300 वाट का amplifier है और आवाज़ खोलते ही भरभराहट की आवाज़ आने लगती है, आवाज़ खोलने में भरभराहट की आवाज़ आ रही है। तो आप देख सकते हो ये प्रीसेट लगा है घुमाने का ये, तो आप ये चेंज कर दो। ये अगर टूट जाए या मतलब डिसबैलेंस हो जाए या मतलब कोई चीज़ मतलब ख़राब ही हो जाए तो ये भरभराहट की आवाज़ देने लगता है ज़्यादा आवाज़ पर, क्योंकि आवाज़ जो है इसी से सेट की हुई होती है amplifier में, क्योंकि जो ड्राइव बोल्ट होता है उसी से होती है। ड्राइव बोल्ट से अगर ड्राइव बोल्ट ज़्यादा होंगे, ठीक है, तो हमिंग की आवाज़ आएगी, हर्राटे की आवाज़ आएगी amplifier में अगर ये ज़्यादा होंगे तो। तो भरभराहट की आवाज़ भी इसी से होती है। तो आप ये चेंज कर दो और वोल्टेज सेट कर दो, drive volt zero four volt zero चार वोल्ट होना चाहिए बेस पर। मेरी वीडियो और दे बनी है, देख लो जाके आप, उसमें मैंने चेक करके बता दिया है। ये आप कर सकते हो और आपका amplifier सही हो जाएगा, भरभराहट की आवाज़ नहीं आएगी। तो एक भाई का कमेंट था कि भाई मेरा जो स्पीकर है वो सही नहीं चल रहा है और अभी मैं मतलब लेके आया हूँ और स्पीकर सही नहीं चल रहा है, तो बताओ amplifier में क्या दिक्कत है और मतलब क्या प्रॉब्लम हो सकती है, बेस नहीं दे रहा है और, और स्पीकर सही से नहीं चल रहा है, ठीक है। तो मैं आपसे एक बात कहना चाहूँगा, जो आपका स्पीकर सही नहीं चल रहा है तो उसके पहले माइनस प्लस चेक करो, फिर amplifier से माइनस प्लस देख कर लगाओ उसमें। इसकी वजह से आपका स्पीकर कोई सा भी हो, छोटे से स्पीकर से लेके और कितना भी बड़ा स्पीकर ले आओ, अगर माइनस प्लस चेंज है तो आपका हंड्रेड परसेंट, ठीक है, एक हज़ार परसेंट मैं कह सकता हूँ कि आपका स्पीकर सही नहीं चलेगा, ठीक है। तो छोटे से जो हेडफोन का भी स्पीकर होता है वो भी माइनस प्लस के ऊपर चलता है, माइनस प्लस उसके चेंज हो जाएंगे तो हंड्रेड परसेंट वो भी धमक गुमक नहीं देगा और आवाज़ आपकी आवाज़ आपकी सही नहीं निकलेगी। माइनस प्लस लोकल स्पीकर जितने आ रहे हैं, माइनस प्लस इसके चेंज आ रहे हैं, ठीक है, नए स्पीकर में चेंज है, बताओ क्या करोगे, ठीक है। अपने सिस्टम में कमी निकाल लो या फिर उसके सिस्टम में कमी निकाल दो, तो फिर आप खुद माइनस प्लस चेंज हैं तो उसके सही करो और माइनस प्लस स्पीकर के amplifier में देख के ही लगाएं, फालतू ना लगाएं, ठीक है। और फालतू अगर उल्टे लगे होंगे तो आपका स्पीकर कोई सा भी नहीं सही चलेगा, चाहे पंद्रह इंची बेस, बारह इंची, छः इंची, आठ इंची, दस इंची, ठीक है, चार इंची, चार इंची से भी छोटे जो नन्हे नन्हे स्पीकर हैं उनको भी मैं बता रहा हूँ, अगर माइनस प्लस चेंज है तो, ठीक है। तो ये आप हंड्रेड परसेंट ध्यान दो इस चीज़ पर, अगर ध्यान नहीं देते हो तो आप डीजे के काम में फेल हो जाओगे। आपके सामने ही उतना ही माल लगाए खड़ा होगा कोई और आप भी उससे ज़्यादा माल लगा लेना, आपके amplifier के या मतलब स्पीकर के तार उल्टे हैं, तो आप किसी से भी मतलब कंपटीशन नहीं कर सकते, किसी से भी मतलब जीत नहीं सकते किसी चीज़ में। तो आप छोटे से लेकर बड़े भी स्पीकर हों उनका भी माइनस प्लस देख लो और उसी हिसाब से बजाओ। आपका कितने भी खुले में सिस्टम लगा हो मगर आपका बेस मालूम पड़ेगी, आपके सिस्टम की बेस देगा आपका सिस्टम। और आपने अगर माइनस प्लस चेंज हैं, ठीक है, और आपके डीजे के माइनस प्लस चेंज हैं तो आप चाहे खुले में लगा लो और चाहे लगा लो बंद में, आपका स्पीकर और मतलब कोई सा भी सिस्टम बेस ढंग से नहीं देगा, ठीक है, और जो होती है रियल में। तो आप ये चीज़ ज़रूर ध्यान दो, इसमें ध्यान देने की बात है। आप जब भी चलाते हो तो बेस टॉप बारह इंची सबके देखो कि मतलब आपके स्पीकर के तार सही हैं जब बजा रहे हो। आप चाहे गाड़ी बांध लो, चाहे किसी के घर पे बजा के आओ, आप कभी फेल नहीं हो सकते डीजे के काम में। तो भाई इसका मेरी बात का ध्यान रखना। और आप डीजे चलाते हो तो माइनस प्लस का हंड्रेड परसेंट ध्यान रखो, कभी आप हार नहीं सकते डीजे के काम में। तो चाहे तो आपका एक हज़ार वाट हो, चाहे पंद्रह सौ, बारह सौ, दो हज़ार वाट, ठीक है, कितना भी हैवी स्पीकर लगा लो, अगर तार उल्टे हैं तो आपका कोई फ़ायदा नहीं है चलाने का डीजे, ठीक है। और वो भी 2000 वाट होगा, वो भी मतलब नहीं देगा बेस सही से। और आपके अगर तार सीधे हैं तो आप देख लेना हिला के रख देगा, ठीक है। एक हज़ार वाट स्पीकर चला के देख लेना, वो भी हिला के रख देगा। 600, 500, 400 वाट जो स्पीकर हैं ये भी देख लेना, अगर तार मतलब कहीं पर उल्टे नहीं है तो कितने मतलब सही मतलब चल रहा है स्पीकर, कितना मतलब मज़ा आता है इसमें, कितनी बेस देता है। तो ये चीज़ का आप हंड्रेड परसेंट ध्यान रखो, एक हज़ार परसेंट ध्यान रखो। डीजे चलाते हो तो सबसे ज़्यादा इसका ध्यान रखो, क्योंकि आप डीजे चलाते हो तो आप हंड्रेड परसेंट स्पीकर ख़राब करके लाते हो, और ख़राब करके लाते हो जब बनवाते हो तो उसके माइनस प्लस चेंज हो जाते हैं। फिर आप कहते हो कि मेरा डीजे क्वालिटी नहीं दे रहा है। भाई क्वालिटी देगा कहाँ से? आप पहले खुद में क्वालिटी लाओ, उसके बाद डीजे की क्वालिटी देखो, आप कभी फेल नहीं होगे डीजे के काम में। ऐसे ही और भी जानकारी देता रहूँगा ऐसे ही। तो वीडियो लाइक करें एंड शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलता हूँ अगली वीडियो में।